नमस्कार, स्वागत है आपका न्यूज लॉन्चर पर। मैं हूँ नीलू व्यास। आज सुबह से एक चीज पर जो लगातार चर्चा हो रही है सोशल मीडिया पर, हर जगह, हर नुक्कड़, हर गली गली में, और वो है फॉर्म 17 सी पर आज जो Supreme Court ने एक स्टैंड अख्तियार किया। और आज लोगों को उम्मीद थी कि आज Supreme Court शायद थोड़ा सा उदारवादी होगा, जनता के प्रति सोचेगा और संविधान और लोकतंत्र के प्रति सोचेगा, लेकिन आज लोकतंत्र, संविधान, नागरिकों के साथ खड़े होने के बजाय Supreme Court ने यह कहा कि भाई ये जो पूरी इलेक्टोरल एक्सरसाइज है इसको हम इंटरप्ट नहीं करेंगे। ये जो पूरा फॉर्म 17 सी का मसला है, यानी कि voter turnout का जो फिगर है उसको लोगों के साथ शेयर किया जाए, फॉर्म 17 सी शेयर किया जाए, तो उस चीज को हम डेढ़ महीने बाद जब वेकेशन Supreme Court की खत्म हो जाएगी, जब कोर्ट्स की वेकेशन, तो हम जुलाई में इस मसले को देखेंगे और दूसरी कोई बेंच देखेगी। अब कई लोग ये सवाल कर रहे हैं कि भाई ठीक है, इलेक्शन एक्सरसाइज चल रही थी, उसको बीच में रोकने से कोई फायदा नहीं था क्योंकि छह चरण के चुनाव खत्म हो गए थे। ये एक नजरिया है। दूसरा नजरिया ये है सोचने का कि आज अगर Supreme Court चाहता तो आज नागरिकों के साथ, संविधान के साथ, लोकतंत्र के साथ खड़ा हुआ नजर आता और Supreme Court के पास पूरी पावर्स थी इस बात को करने की, स्पेशल पावर्स थी। Supreme Court चाहता तो कर सकता था। Supreme Court ये लगातार देख रहा है कि वोटों की घालमेल, वोटों की चोरी का मामला किस तरीके से चल रहा है, सामने आ रहा है। लगातार ये रिपोर्ट्स आ रही हैं कि लगभग लगभग एक करोड़ वोटों की हेराफेरी का मामला साफ-साफ दिख रहा है, लेकिन फिर भी चुनाव अगर Supreme Court ने इसको टालने का रवैया एक अपनाया, एडजॉर्न कर दिया, स्थगित कर दिया और बोला कि ठीक है अभी नहीं, बाद में देख लेंगे। ये जो बाद में देखने का जो रवैया है, इसका क्या खामियाजा, क्या भुगत सकता है भारत का लोकतंत्र, इससे क्या नुकसान हो सकता है और अब ये पूरा मामला अब कहां को जाएगा। आज हमारे साथ बहुत खास मेहमान हैं Anjali Bharadwaj, जिनको आप अक्सर न्यूज लॉन्चर पर मेरे साथ देखते हैं बातचीत करते हुए। Anjali Bharadwaj पिटिशनर भी हैं इस पूरे केस में, एसोसिएशन फॉर डेमोक्रेटिक रिफॉर्म्स और कॉमन कॉज, इन दोनों की ये कॉमन पिटिशन थी और अंजलि उसकी एक बड़ी स्टेक होल्डर है। अंजलि, आपका बहुत बहुत स्वागत है। और आज बहुत सारे लोगों की तरह क्या आज आप भी बहुत मायूस हैं जिस तरीके से कोर्ट ने आज एक स्टैंड दिया?
नीलू, मैं बिल्कुल मायूस नहीं हूँ, क्योंकि हम लोग जो हैं बहुत समय से सूचना के अधिकार पर काम करते आए हैं, सरकारों से, इंस्टीट्यूशन से पारदर्शिता की मांग करते आए हैं। ये लंबा संघर्ष है और लोकतंत्र में हम एक बात जो समझते हैं वो ये है कि इटर्नल विजिलेंस, लगातार लोग निगरानी रखें भागीदारी करें, वो ही लोकतंत्र को वाइब्रेंट बनाता है और बनाए रखा है हमारे देश में भी अभी तक। कोई भी सूचना और जो आ, हमें लगता है कि जीत हुई है लोगों के अधिकारों की, वो ऐसे ही नहीं हो जाती। लेकिन मुझे जो बहुत ही एक इसमें अहम चीज लग रही है वो ये है, आपने कहा आज जो जो आपने शुरू करी बात कहकर कि आज गली गली नुक्कड़ नुक्कड़ पे लोग फॉर्म 17 सी की बात कर रहे हैं। देखिए, जिस तरीके की एंगेजमेंट आज लोगों के बीच में है, समझ बनी है, वो अपने में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज होती है एक लोकतंत्र में। लोग ये समझ रहे हैं कि कितना इंपॉर्टेंट है उनके पास इस इंफॉर्मेशन का होना, इस रिकॉर्ड का होना। समझ रहे हैं कि अगर उनके पास एक्सेस टू ये रिकॉर्ड नहीं है तो लोकतंत्र में, चुनावी प्रक्रिया में वो कैसे जानेंगे कि कितनी वोटिंग हुई, कैसे वो अपनी भागीदारी निभाएंगे। तो ये मुझे लगता है बहुत पॉजिटिव है। आपने सही कहा कि आज उम्मीद ये थी कि Supreme Court भी ये कह देते कि ये जो सूचना मांगी गई है ये लोगों के बीच इलेक्शन कमीशन रखें। देखिए अनिलू, आप लगातार इसके ऊपर डिस्कशंस करती आई हैं, आपके व्यूअर्स ये जानते हैं, पर मैं फिर से इसको एक बार बता दूं कि क्या ऐसी बड़ी चीज मांग ली लोगों ने। इतनी सिंपल बेसिक एलिमेंट्री इंफॉर्मेशन मांगी गई थी। केवल ये पूछ रहे हैं लोग कि आप ये बता दीजिए कि हमारे देश में चुनाव चल रहे हैं, कितने लोगों ने वोट किया, ये डेटा क्या बड़ी चीज है। और हम ये जानते हैं कि हर एक पोलिंग स्टेशन पे प्रिसाइडिंग ऑफिसर जिस द, जिस समय वोटिंग खत्म होती है वो नंबर लिख देते हैं कि कितने वोट पड़े पोलिंग स्टेशन पे और उस पे साइन कर देते हैं। वो एक पुख्ता रिकॉर्ड बन जाता है कि कितने लोगों ने वोट डाला। अब लोग केवल ये मांग रहे हैं कि आप बता दीजिए कि हमारे देश में जो पोलिंग स्टेशन है, फॉर्म 17 सी जिसमें ये लिखा गया है कि कितने लोगों ने वोटिंग करी उस दिन, वो हमें हमारे साथ मुहैया कर लीजिए, वो हमें दे दीजिए, बता दीजिए, हम देख लेंगे। ये क्यों हो रहा है? ये इसलिए हो रहा है क्योंकि हमारे देश के जो चुनाव आयोग हैं, जिनका काम है कि वो निष्पक्ष रूप से फ्री एंड फेयर इलेक्शन कराएं, वो हमारे देशवासियों को ये नहीं बता रहे कि कितने लोगों ने वोट किया। वो कुछ परसेंटेज में फिगर्स डाली जा रहे हैं और वो फिगर्स भी एकदम से इतना उछाल आता है, उन फिगर्स में छह छह परसेंट का उछाल आता है। हम समझते हैं कि छह परसेंट का क्या मतलब होता है, सौ करोड़ लोग वोट कर रहे हैं। आपने जैसे कहा पहले चार चरण में ही एक करोड़ वोट का उछाल, इलेक्शन कमीशन के ही फिगर्स में आया। तो लोगों के मन में सवाल उठता है कि क्या हो रहा है, शंकाएं उठती हैं, ये बड़ी स्वाभाविक बात है। तो ऐसे में इलेक्शन कमीशन को एक सीधी सी बात करनी चाहिए, उन्हें कहना चाहिए कि अगर कुछ शंका है, कुछ सवाल है, हम आपको पुख्ता सूचना दे देते हैं, आप वो सूचना दे दीजिए, आपको खुद ही विश्वास हो जाएगा कि क्या सही बात है हम कह रहे हैं। ऐसा करने की बजाय हमारे देश के इलेक्शन कमीशन, चुनाव आयोग ने जो रवैया अपनाया है नीलू, वो बहुत ही मुझे लगता है कि दुखद रवैया है, क्योंकि लोगों के साथ में ये सूचना मुहैया कराने की बजाय इलेक्शन कमीशन आज हमारे देश के लोगों को दिख रहा है कि आनाकानी करे चले जा रहे हैं कि ये बेसिक सी सूचना नहीं देंगे हम आपको। और बात देखिए Supreme Court तक पहुंच गई। क्या जरूरत थी? क्या इलेक्शन कमीशन इतनी एम्पावर्ड बॉडी है? कॉन्स्टिट्यूशन में इलेक्शन कमीशन को जिस तरीके के पावर्स दिए गए हैं वो अनपैरेलल्ड हैं। इस समय पे, चुनाव के समय पे इलेक्शन कमीशन से ज्यादा पावरफुल बॉडी होना मुश्किल है हमारे देश में। क्या चंद फॉर्म्स को वेबसाइट पे डालने की अगर वो मंशा रखें तो उनको किसी की इजाजत की जरूरत है या किसी से बुलवाने की जरूरत है? इलेक्शन कमीशन ने जो हलफनामा दिया Supreme Court में, वो अपने में कितना खराब हलफनामा है, ये हमें देखकर चिंता हो रही है। इलेक्शन कमीशन कह रहे हैं कि नहीं, हम सूचना नहीं डालेंगे क्योंकि ये सूचना तो फॉर्म 17 सी और जिसके पास वो फॉर्म है उसके बीच में वन टू वन रिलेशनशिप है, तो हम किसी और को कैसे दे दें? अरे सूचना के अधिकार है लोगों को इस देश में, लोकतंत्र है ये देश। ऐसे में तो सभी लोग जो सरकारी अधिकारी हैं कहने लगेंगे मेरे पास जो फॉर्म है, मेरी वन टू वन रिलेशनशिप है उस रिकॉर्ड के साथ, हम किसी को नहीं देंगे, तो सूचना का अधिकार का क्या होगा? उसी तरह से इलेक्शन कमीशन ने दूसरा तर्क दे दिया कि अगर हम देंगे ये सूचना लोग इसका मिसयूज करेंगे, हम अगर फॉर्म बता देंगे कि कितने पुख्ता लोग, हम जानकारी दे देंगे कि कितने लोगों ने voter turnout के नंबर दे देंगे तो लोग उसको मॉर्फ कर देंगे, और ऐसे करके तो सारी सूचना आप निकाल लीजिए लोगों, डिजिटल सूचना सभी मॉर्फ हो सकती है।
नहीं, लेकिन आप ठीक कह रही हैं, देखिए जो आज सबसे डिस्टर्बिंग था वो मनिंदर सिंह जो कि चुनाव आयोग के वकील हैं। अब वो ये क्या कहते हैं, वो लोगों को ये बता रहे हैं कि भाई ये पूरी जो एप्लीकेशन है ये शंकाओं पर आधारित है और डाउट करने की कोई जगह नहीं है। क्या चुनाव आयोग आज नागरिकों से ये कह रहा है कि अगर आपको भारत के लोकतंत्र में रहना है तो आप फिर शंका नहीं कर सकते, आप किसी के ऊपर डाउट नहीं कर सकते हैं। तो चुनाव आयोग क्या आज एक लोकतांत्रिक देश को ये बता रहा है कि आपको कैसे रहना है वो हम बताएंगे?
देखिए, चुनाव आयोग ने आज जो रवैया अपनाया वो तो ये कह, ये वो तो माई बाप कल्चर होता है, जहाँ पर आप कहते हैं कि आप सवाल मत करिए, ये रवैया है। और लोकतंत्र में जब हम अपने सूचना मांगते हैं, ये हमारा अधिकार है, ये मौलिक अधिकार है, ये शंका या नाशंका की बात नहीं है। ये बात है कि लोग को क्यों अधिकार नहीं है। आप ये मुझे बताइए कि इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया के जो काउंसिल हैं उनसे अगर ये पूछा जाए, और हमें लग रहा था कि कोर्ट आज अगर ये सवाल पूछे उनसे तो बहुत अच्छा रहता कि क्या तकलीफ है इलेक्शन कमीशन को ये सूचना लोगों को देने में। मतलब आफ्टर ऑल वो तो ऐसे बिहेव कर रहे हैं।
लेकिन ये सवाल अंजलि, जो जब जिस दिन चंद्रचूड़ साहब की जो बेंच थी उसमें तो ये सवाल पूछा गया था, लेकिन आज की बेंच ने ये सवाल पूछा ही नहीं।
बिल्कुल। देखिए, आज की बेंच में तो ये हुआ कि जो वकील थे उन्होंने टेक्निकल पॉइंट उठाकर पूरा जोर लगा दिया, ये कह दिया कि चुनाव चल रहे हैं, ये तक कह दिया कि जो पिटिशनर्स हैं ये गलत काम कर रहे हैं, इस तम, इस समय पे ये क्यों मांग कर रहे हैं ये सूचना की। उन्होंने तो यहाँ तक कह दिया कि ये सब बातों से voter turnout कम हो रहा है देश में। मतलब ऐसी बातें सुनने से तो एकदम अचंभा होता है। ये ऐसी बातों का लोकतंत्र से कोई वास्ता नहीं है दूर दूर तक। देखिए, सीधी बात है, मैं अगर वोटर हूं इस देश की, आप मुझे बताइए चुनाव किसके लिए होता है इस देश में? क्या चुनाव किसी पोलिंग एजेंट के लिए होता है? क्या इस देश में चुनाव के सबसे बड़े स्टेक होल्डर कोई नेता है या कोई पार्टी है? लोकतंत्र में लोगों के लिए चुनाव होता है, तो क्या लोगों को जानने का हक नहीं है कि कितने लोगों ने वोट डाली? इतनी सिंपल सी बात पूछी जा रही है और उसके अंदर उन्होंने सौ टेक्निकलिटीज निकाल के आज बेंच को कहा कि आप ये बात मत सुनिए, और यहाँ तक कह दिया कि इससे तो पूरा जो चुनावी प्रक्रिया है उसमें विश्वास डालमडोल हो रहा है। विश्वास जब डगमगाता है लोगों का लोकतंत्र में, उसे डगमगाने से रोकने का एक ही तरीका है, पारदर्शिता। अगर इलेक्शन कमीशन को लगता है कि लोगों को शंका हो रही है तो आप ये नहीं कह सकते कि आप शंका मत करिए, आपको ये कहना होगा।
नहीं, लेकिन अगर अगर कॉमन मैन के पॉइंट ऑफ व्यू से अगर आज देखा जाए तो जो पूरा केस है, आपने भी क्लोजली फॉलो किया, हम सब उसको फॉलो कर रहे थे सुबह से, तो क्या आज ये कहना सही नहीं होगा कि चुनाव आयोग एक ट्रैप में डाल रहा था बेंच को और बेंच उस ट्रैप में फंस गई, यानी कि चुनाव आयोग ने आज Supreme Court की वेकेशन बेंच को झांसा दिया एक तरीके से टेक्निकल एस्पेक्ट्स में ट्रैप करके।
देखिए, मैं आपको थोड़ा सा इसका बैकग्राउंड भी बता दूं। 2019 से ये जो याचिका है ये Supreme Court में डली हुई है, क्योंकि 2019 के बाद ही लोगों ने कहा कि voter turnout फॉर्म 17 सी ये सब लोगों के बीच में होना चाहिए। अब अनफॉर्चुनेट बात यह है कि हमारे देश में Supreme Court भी बहुत समय जुडिशरी लगा देती है याचिकाओं को उसकी सुनवाई करने में। अभी तक सुनवाई नहीं हुई और 2024 में जब इस तरीके का उछाल छह छह परसेंट का आने लगा, लोगों ने फिर से पेटिशनर्स ने एक आईए डालकर, इंटरवेंशन एप्लीकेशन डालकर फिर कहा कि देखिए ये सूचना डलवा दें, अगर, अ, इलेक्शन कमीशन डाल दें तो बहुत अच्छा रहेगा। अब ऐसे में इलेक्शन कमीशन आके कह रहे हैं कि ये तो पुरानी याचिका के अंदर आए हैं, इनको इस समय पे नहीं आना चाहिए, प्रेयर वही है जो पहले की थी इसलिए नहीं सुना जाइए, ये बीच में चुनावी प्रक्रिया के। उन्होंने जिस तरीके के तर्क दिए वो मुझे लगता है टेक्निकल इश्यूज पर ये जो बेंच है, जो आज की बेंच थी Supreme Court की, उन्होंने फिर कहा कि हम एडजर्न कर देते हैं मामले को। या हालांकि जो ओरल ऑब्जर्वेशंस थे, अगर हम सुने जजेस के, उन्होंने कहा कि हम नहीं कह रहे कि केस में मेरिट नहीं है, उन्होंने कहा जो प्रेयर है वो इम्पोर्टेंट है और हो सकता है कि जब हम इसको सुनेंगे तो हम कहेंगे कि आप ये सूचना दीजिए। पर मैं तो अभी भी
नहीं, उन्होंने ये भी कहा कि we are not going to dismiss the case, we are not going to dismiss
बिल्कुल ऐसा नहीं है कि केस डिसमिस हुआ है। और नीलू, ये बहुत जरूरी है क्योंकि आप ये देखिए कि आज ऐसे तमाम मीडिया चैनल्स हैं जो कि गलत तरीके से इसको पेश कर रहे हैं, जहां ऐसा लग वो दिखा रहे हैं कि Supreme Court ने कह दिया और बड़ी हार हो गई लोगों की। ऐसा कुछ नहीं हुआ है। Supreme Court हमारे देश के लगातार दशकों से लोगों के सूचना के अधिकार को अपहोल्ड करते आए हैं, इलेक्टोरल बॉन्ड के केस में अपहोल्ड किया है। मुझे लगता है कि थोड़ी विलंब जरूर होगा, थोड़ी देर होगी, लेकिन अंधेर नहीं है। जरूर ये सूचना जो है इल-, अ, Supreme Court कहेंगे, क्योंकि देखिए जो मैंने कहा नीलू, इतनी, इतनी बेसिक इंफॉर्मेशन है, कितने लोगों ने वोट किया, और कोई इंफॉर्मेशन ऐसी भी नहीं है कि इतना पैसा लग जाएगा, इतना समय लग जाएगा ये सूचना देने में। हर एक कॉन्स्टिट्यूएंसी में एक रिटर्निंग ऑफिसर है, तो मतलब अगर हमारे देश में 540 के करीब, अ, कॉन्स्टिट्यूएंसी हैं, तो केवल 540 रिटर्निंग ऑफिसर्स जो हैं उन्हें ये सारा फॉर्म 17 सी उनके पास पड़े हैं, उनको केवल स्कैन करना है जो 2 घंटे में हो सकता है और वो उन्हें अपलोड कर देना है। Supreme Court भी जब ये बात सुनेंगे, इसकी सुनवाई होगी, तो मुझे विश्वास है कि लोगों के सूचना के अधिकार के मद्देनजर कोई आपत्ति नहीं होगी। ये अलग बात है कि आज हम चाहते थे।
आज अंजलि, हम कभी भी पर्सनल टिप्पणी किसी जज के बारे में या उनके वर्डिक्ट के बारे में नॉर्मली हम थोड़ा सा बचते हैं, अवॉइड करते हैं, लेकिन ये इतना संगीन मामला था, लेकिन आज भी जो वेकेशन बेंच ने ये कहा कि प्लीज don't waste, जब ये टेक्निकलिटीज पे बहस हो रही थी तो उन्होंने कहा कि don't waste my time, it's a vacation bench. उस पर कई लोग जो लाइव लॉ के लाइव अपडेट्स को फॉलो कर रहे थे उन्होंने लिखना शुरू किया कि भाई आज सेविंग द डेमोक्रेसी सबसे बड़ा इशू है, लोकतंत्र को बचाने का सबसे बड़ा इशू है। ये वेकेशन बेंच में आपको 10 घंटे भी बैठने पड़े, 12 घंटे भी बैठने पड़े तो कोई गलत बात नहीं है। लेकिन इस तरीके की टिप्पणी एक ऐसे समय में जब थोड़ा लोग सेंसिटिविटी एक्सपेक्ट कर रहे थे बेंच के साथ, आज बेंच ने उसको बिल्कुल नजरअंदाज किया। आज मैं इस रवैये पर भी बात इसलिए करना चाहती हूँ क्योंकि लोग इसके बारे में चर्चा कर रहे हैं। मैं किसी जज के बारे में, चाहे जस्टिस दीपांकर दत्ता हो चाहे जस्टिस शर्मा हो, मैं उनके बारे में पर्सनल टिप्पणी नहीं कर रही हूँ कि उन्होंने क्यों कहा, क्या कहा। लेकिन आज एक कलेक्टिव रिस्पॉन्सिबिलिटी जो बेंच की होती है, क्या आज उस रिस्पॉन्सिबिलिटी से ये बेंच मुकर गई? एक अपॉर्चुनिटी थी जहां पर एक सुधार की गुंजाइश थी, आज कोर्ट ने उस अपॉर्चुनिटी में फेल किया आज नागरिकों को, संविधान को, लोकतंत्र को।
देखिए नीलू, जब हम कोर्ट जाते हैं, supreme court स्पेशली जुडिशरी में जब हम लोग जाते हैं तो जुडिशरी से बहुत उम्मीदें होती हैं और इंस्टीट्यूशंस जो हमारे देश के हैं, पॉलिटिकल पार्टी से तो हम क्या उम्मीद कर सकते हैं, उनको तो जो करना है वो करेंगे। हमारी उम्मीद तो लोकतंत्र में होती है उन सभी संस्थाओं से, उन इंस्टीट्यूशन से जिनका काम है कि वो लोकतंत्र को अपहोल्ड करें, संविधान को अपहोल्ड करें। तो हाँ, मैं ये कहूंगी कि कहीं ना कहीं थोड़ी सी एक डिसअपॉइंटमेंट जरूर होती है। लगता है कि अगर आज ये अपॉर्चुनिटी लेता Supreme Court और लोगों के बीच ये सूचना रखवाते तो एक अपॉर्चुनिटी थी कि और पब्लिक ट्रस्ट जो है वो बनता है पूरी चुनावी प्रक्रिया में। पर मैं तो यही कहूंगी वापस नीलू कि देखिए, वेकेशन बेंच ने ये मुद्दा सुना, ये मामला सुना, आज उन्होंने जिस मुद्दे के ऊपर एडजर्न किया है आ, मामला, आ, वो उन्होंने कतई ये नहीं कहा कि ये सूचना मिलनी नहीं चाहिए लोगों को। उन्होंने ये जरूर कहा कि ऑलरेडी मामला, बड़ा मामला लंबित है, उसकी सुनवाई हो, इसके बाद सुना जाएगा। लेकिन मैं आ भी, मैं आज भी यही कहूंगी आपको कि हर संस्था को ये समझना है कि उन्हें लोकतंत्र में क्या रोल, रवैया और रोल अपनाना है। और सबसे बड़ा जो हमें let down है वो हम, हमें चुनाव आयोग से है, क्योंकि चुनाव आयोग को क्या जरूरत है कि वो इतनी छोटी सी चीज पर Supreme Court से आदेश का इंतजार करे। आज अगर वो चाहे,
लेकिन अंजलि, सवाल ये उठता है कि आज चुनाव आयोग लगातार बेंच को गुमराह कर रहा था, मिसलीड कर रहा था, गलत तथ्य परोसने की कोशिश कर रहा था, उल्टी सीधी बातें पिटिशनर्स के बारे में करना, ये कहना कि वो ट्रबल ट्रबल मॉन्गर्स हैं, फैक्ट्री है, एक ऐसी फैक्ट्री में ये सारी शंकाएँ, शंकाओं को चर्न आउट किया जा रहा है। तमाम तरीके की बातें आज उस बहस में हुई और बेंच ने एक बार भी ऑब्जेक्ट नहीं किया। आज इस चीज को लेकर भी दुख होता है एक एज अ नागरिक, एज अ पत्रकार, जब मैं लोकतंत्र और संविधान को बचाने की एक मुहिम आज सबने अपनी तरफ से हर आदमी कोशिश आज ही कर रहा है कि भाई लोकतंत्र और संविधान को किसी भी तरीके से बचाया जाए, ऐसे हाथों में ना जाए जहां पर कि संविधान और लोकतंत्र हमारा सुरक्षित ना हो। एक ऐसे समय में बेंच का कुछ भी नहीं बोलना आज आपको क्या, जब जब आप लोगों के लिए एडीआर के लिए, हालांकि दुष्यंत दवे ने कहा भी कि भाई जो क्रिमिनल रिकॉर्ड जो पॉलिटिशियंस के हैं उनको, उन पर इतनी लंबा काम एडीआर जैसी ऑर्गेनाइजेशंस ने किया है और उसके बारे में इस तरीके के तथ्यों को कहना, तो क्या कहा जाए कि आज जो ये रवैया चुनाव आयोग का था, तो क्या आज चुनाव आयोग एक तरीके से Supreme Court को ये कह रहा था कि भाई जो हम कह रहे हैं वही सही है और बाकी सब कुछ गलत है?
नहीं, आप सही कह रही हैं नीलू कि चुनाव आयोग का रुख इसी तरह का लगा कि उन्होंने बहुत सारे चीजें कही, जो पिटिशनर्स हैं उनके बारे में भी बहुत सारी चीजें कही जो कि मुझे लगता है कि बड़ी आपत्तिजनक हैं। कोई ज़रूरत नहीं है एक इंडिपेंडेंट एम्पावर्ड इतनी कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी को शोभा भी नहीं देता इस तरीके की चीजें कहना। आ, आ, आपने सही कहा कि उम्मीदों के साथ लोग जाते हैं और स्पेशली लोग जो इतना मेहनत करके कहीं Supreme Court तक पहुंचते हैं, कोशिश यही रहती है कि Supreme Court इस बात को सुने, जो लोगों के फंडामेंटल राइट है उसको अपहोल्ड करें। पर हमने ये देखा है कि कई बार विलंब होता है कोर्ट्स में और उससे मायूसी भी होती है कि कि ऐसे समय पर अगर कोर्ट चाहे, अगर कोर्ट एक सख्त रवैया अपनाए तो उससे एक सिग्नल भी जाता है जो बाकी इंस्टीट्यूशंस भी हैं। और कई बार हम निकलते हैं कोर्ट से एक एक बड़े उत्साह के साथ कि हाँ, अब आज ऐसा लगा कि लोगों की लोकतंत्र में सुनवाई हो रही है, और कई बार ऐसा लगता है कि मायूसी भी होती है। तो आज बहुत सारे लोगों की उम्मीद थी, जैसे पहले इलेक्शन कमीशन से थी, आज कहीं यहाँ Supreme Court से थी कि Supreme Court भी ये कह देते कि आप ये सारी सूचना मुहैया कराइए, क्या मांग रहे हैं लोग, इतनी छोटी सी बात है, इतना पब्लिक ट्रस्ट रिपोज होगा पूरे इलेक्टोरल प्रोसेस में। भाई चुनाव जो है वो लोकतंत्र में एक बहुत अहम हिस्सा है चुनाव का, और अगर लोगों को ये लगने लगे कहीं पर कि चुनावी प्रक्रिया में कोई हेरफेर हो रही है, उससे खराब चीज क्या हो सकती है लोकतंत्र के लिए। तो ये उम्मीद तो बहुत रहती है कि जब ऐसी सी चीजें आए। और देखिए ये सब कहने से पिछली बार भी यही कहा गया, इस बार भी इस तरीके की बातें हुई कि कि जब पिटिशनर्स आते हैं, इस तरह से सवाल उठाते हैं, तो वो तो लोकतंत्र में लोगों का और चुनाव में लोगों का विश्वास कम करते हैं। ये क्या बात है? सवाल उठाने से किसी का विश्वास कम नहीं होता, विश्वास तब कम होता है जब वो जो इंस्टीट्यूशंस हैं वो पारदर्शिता से काम ना करें। तो आ, मुझे लगता है कि लास्ट टाइम भी जब ये पूरी बातें हुई तब आ, बातें सुनकर आज के लिए इस आ, पूरे मुद्दे को रखा गया था। इलेक्शन कमीशन से कहा गया था कि आप रिप्लाई फाइल करिए। अनफॉर्चुनेटली जो उन्होंने रिप्लाई फाइल भी करा एफिडेविट, वो बहुत ही बहुत ही चिंताजनक था, जिसमें उन्होंने ये कह दिया कि अगर हम लोगों को देंगे सूचना तो लोग इसका मिसयूज करेंगे। मतलब पुख्ता सूचना आप दे रहे हैं, ऑथेंटिक वेरीफाइड सूचना आप दे रहे हैं, क्या मिसयूज करेंगे? उन्होंने ये कह दिया कि तो हमें ये उम्मीद थी कि Supreme Court भी इन चीजों को कहेंगे, इलेक्शन कमीशन को कहेंगे कि ये तो लोगों का बेसिक अधिकार है, लेकिन आज मेरिट्स पे बात ही नहीं हुई।
लेकिन हाँ।
आज तो यही हुआ कि इलेक्शन कमीशन ने टेक्निकलिटी पर ही बात को रुकवाया और इलेक्शन कमीशन ने ये कहा कि मेरिट्स के ऊपर तो बाद में जाइएगा, पर हम तो अभी ये कह रहे हैं कि इस मामले की सुनवाई ही मत कीजिए, इतने फेजेस हो गए।
अंजलि, सुनवाई को अब देखिए, मैं बार बार रिवाइंड कर करके और सारे ये स्टेटमेंट्स मैंने नोट कर करके रखे हैं। मनिंदर सिंह ने क्या कहा, दवे साहब ने क्या कहा, सिंघवी साहब ने क्या कहा, सबकी एक एक मैं स्टेटमेंट आज नोट करके देख रही थी और जितनी बार मैं पढ़ती हूँ उतनी बार मुझे महसूस होता है कि ये जानबूझकर, आज जानबूझकर चुनाव आयोग ने इस तरीके के टेक्निकल एस्पेक्ट्स को उछाला ताकि ये चुनाव टल जाए, उसके बाद देखी जाएगी जो होगा। ये क्या रवैया आपको साफ बिल्कुल आज झलकता नहीं है? और मुझे मुझे पूछने में कोई गुरेज नहीं है, तो मैं आपका जवाब चाहती हूँ उस पर।
नहीं देखिए नीलू, जो उन्होंने किया that is well within their right, मतलब हम उनको रोक नहीं सकते ये सब करने से। पर क्या ये रवैया ये नहीं दिखा रहा कि कि चुनाव आयोग आनाकानी कर रहे हैं पारदर्शी होने में? बिल्कुल दिखा रहा है। मैं तो कह रही हूं आपको कि बहुत बहुत दुख की बात ये आज नजर आ रही है कि आज चुनाव आयोग ने लोगों को, देश के लोगों को let down किया है। आज चुनाव आयोग को Supreme Court में आकर कहना चाहिए था कि कोई आपत्ति नहीं है, हम सूचना दे देंगे, हमें कोई तकलीफ नहीं है। ये कहने की बजाय जो उन्होंने अपने हलफनामे में भी कहा कि देखिए लीगल मैंडेट तो सिर्फ पोलिंग एजेंट का है कि वो ये ले सके, जबकि सूचना का अधिकार कानून है, हम उसमें ये मांग सकते हैं। रूल 93 है कंडक्ट ऑफ इलेक्शन रूल्स का, हम उसमें ये ले सकते हैं सूचना। ये कहने की बजाय इलेक्शन कमीशन कह रहे हैं नहीं, लोगों का अधिकार नहीं है, ये अधिकार तो सिर्फ पोलिंग एजेंट्स का है। तो ये तो बिल्कुल it is letting down the citizens of the country. और देखिए बोलने का अधिकार और आज़ादी सबको है, तो हम नहीं रोक रोक सकते किसी को, वो आके कह रहे हैं, वो उनकी अधिकार है। लेकिन ये ज़रूर है कि लोग आज देख रहे हैं कि क्या हो रहा है। लोग ये समझ रहे हैं कि इतनी छोटी सी सूचना मांगी, उसके ऊपर भी इलेक्शन कमीशन क्यों आनाकानी कर रहे हैं। अगर, और मैं आपको यही कह रही हूँ नीलू कि अगर चुनाव आयोग आज ये सूचना लोगों के बीच डाल देते ना, तो लोग चाहे उस सूचना को देखते चाहे नहीं देखते, लेकिन उनके मन में एक विश्वास बढ़ जाता कि देखिए छुपाने को कुछ नहीं था, आयोग जो है वो सही काम कर रहा है, हमारे देश में लोकतंत्र सही से चुनाव हो रहा है। इतनी छोटी सी बात पर जो सवाल अब आज लोगों के मन में खड़े हैं, ये बिल्कुल शोभा नहीं देता एक लोकतंत्र में किसी भी इंस्टीट्यूशन को, ये बात है। पर मैं यही कहती हूँ आपको नीलू कि अब जो है ना, ये जो पूरा मामला है, ये सूचना का मामला है, जो लेने का मामला है, ये लोगों की अदालत में है अब। क्योंकि आप ये समझें कि जो एक चीज लोकतंत्र में पिछले सत्तर सालों में, पचहत्तर सालों में हम सबने समझी है, वो ये है कि सबसे बड़ा सॉवरेन जो है इस देश में, लोकतंत्र में, वो लोग हैं। तो हमारे पास जितने भी टूल्स हैं उसका इस्तेमाल करके हमें ये सूचनाएं जो हैं मांगते रहना होगा। वही एक तरीका है जिससे कि इस तरह से इंस्टीट्यूशंस जो हैं वो ये ना समझ लें कि वो जो वो अपनी मनमानी चला सकते हैं। देखिए, लोकतंत्र में लोगों का शासन है।
नहीं, आपने कहा कि अब ये पूरा मामला पीपल्स कोर्ट में है, जनता की अदालत में है, तो इसका मतलब ये है कि अब जनता आगे बढ़ेगी, जनता लगातार चुनाव आयोग से सूचना मांगेगी जिसको कि वो मना नहीं कर पाएँगे। क्या आप ये कह रही हैं कि अब इतनी आरटीआई फ़ाइल होंगी चुनाव आयोग में और फॉर्म 17 हर एक नागरिक मांगेगा, तो क्या फॉर्म 17 की मांग को लेकर क्या बाढ़ लगने वाली है और चुनाव आयोग अपना सिर पकड़ कर बैठ जाएगा कि भाई क्या करें, इससे तो अच्छा हमने कोर्ट में ही बता दिया होता।
देखिए, जिस टाइप का इंटरेस्ट है आज इस पूरे मुद्दे में, आप खुद देखिए, आपने और भी जर्नलिस्ट्स ने बड़ा इसके ऊपर चर्चा भी करी है, लोगों ने बड़ा एंगेज करा है इस मुद्दे पे। कितनी आज पॉलिटिकल पार्टीज बात कर रही हैं सेवनटीन सी की, कितने लोग अलग-अलग जगह पर बात कर रहे हैं सेवनटीन सी की, जो पहले कभी नहीं होता था। तो मुझे विश्वास है कि लोग अलग-अलग तरीके से अपने जो उनके सामने संवैधानिक जो विकल्प हैं उनका इस्तेमाल करके इस पूरे मुद्दे को छोड़ेंगे नहीं। और मैं बड़ी जिम्मेवारी से कह रही हूँ नीलू कि मैंने ये देखा है कि लोग कि आप इस देश में देख लीजिए, जब से सूचना का अधिकार कानून आया है, कोई ऐसा बड़ा घोटाला नहीं है जहाँ पे लोगों ने सूचना के अधिकार का इस्तेमाल ना किया हो। लोग कहीं पर अपने अपनी जगह से लोग एप्लीकेशंस लगाते हैं, एजेंसी से सवाल पूछते हैं, रिकॉर्ड निकलवाते हैं। तो मुझे कोई इसमें शंका नहीं है कि लोग इतने आज इंटरेस्टेड है तो जरूर मांगेंगे। और हमारे पास दो जरिए हैं। एक सूचना का अधिकार कानून 2005 में जो आया था, उसमें लोग अगर इन, ये इंफॉर्मेशन मांगते हैं, इस तरह की इंफॉर्मेशन एग्जेम्प्ट नहीं है। इसका मतलब है हम ये सूचना ले सकते हैं, कोई नहीं कह सकता कि ये सूचना आपको नहीं दी जा सकती। तो लोग जरूर इसका इस्तेमाल करेंगे। आपको हमें किसी को कहने की जरूरत भी नहीं है। इस, इस देश में 60 लाख आरटीआई एप्लीकेशन हर साल लोग लगाते हैं, दुनिया में सबसे ज्यादा आरटीआई एप्लीकेशन। दूसरा जो रूल 93 है under the conduct of election rules, उसमें हम सभी को अधिकार है कि हम इन फॉर्म 17 सी पार्ट 1 को जो है वो ले सकें, अपनी एप्लीकेशन लगा दें और इलेक्शन कमीशन को हमें वो फॉर्म देना होगा उसकी कॉपी। तो लोग जरूर इसका भी इस्तेमाल करेंगे, सूचना मांगेंगे। और मुझे तो लगता है कि ऑलरेडी बहुत सारी पार्टियाँ ऐसी हैं जो कि कह रही हैं कि अब हम अपने पोलिंग एजेंट्स को कह रहे हैं कि आप एक एक फॉर्म 17 सी पार्ट 1 इकट्ठा करिए, हम उसे इकट्ठा करें। बल्कि डीएमके जहां तक मुझे दिखाई दिया है, डीएमके ने कहा है कि उन्होंने 100% फॉर्म 17 सी इकट्ठे कर लिए हैं और डिजिटाइज कर दिए हैं। तो हम तो उम्मीद करेंगे कि डीएमके ही क्यों, बल्कि बीजेपी को भी करना चाहिए, ये तो सबको करना चाहिए। और इसको आप डाल दीजिए, वेबसाइट पे डाल दीजिए, सब जगह डाल दीजिए। और मुझे तो ये बात नहीं समझ में आती है कि भारतीय जनता पार्टी को क्या चिंता हो रही है। बल्कि अगर आप देखें बहुत जगह पे उनके स्पोक्स पर्सन कह रहे हैं कि ये सूचना नहीं मांगनी चाहिए। मेरा तो उनसे ये सवाल है, भाई आपका क्या वेस्टेड इंटरेस्ट है, आप क्यों नहीं चाहते? आप तो पॉलिटिकल पार्टी हैं, आपको भी अच्छा लगना चाहिए कि अगर इलेक्शन कमीशन ट्रांसपेरेंट हो। इन सब चीजों से जो है बड़े सवाल उठ जाते हैं नीलू। कई बार जब सवालों के जवाब नहीं मिलते ना, उससे भी बहुत बड़े जवाब मिलने लगते हैं। तो ये जो बात है, इससे मुझे पूरा यकीन है कि लोग बहुत सतर्क रहेंगे अब। जैसे कि हमने देखा है कि इतने मुद्दे उठे हैं, जब इस तरीके से कोशिश होती है कि पर्दे के पीछे काम किया जाए, तब लोग बहुत चेता जाते हैं, बहुत सतर्क हो जाते हैं और फिर जो गड़बड़ी करने की भी कोशिश करे कोई तो वो आसानी से कर नहीं सकते। तो ये मुझे लगता है कि
यानी यानी कि अगर मैं आम आदमी की भाषा में अगर आपसे पूछूँ तो आज Rajiv Kumar के आयोग ने वो गलती की है कि अब उनको जो काम जनता की अदालत में करना पड़ेगा वो अपना सिर पकड़ कर बैठ जाएँगे, जनता की अदालत में वो खींचे जाएँगे, घसीटे जाएँगे, शायद उनके कपड़े जनता फाड़ देगी एक तरीके से, अगर मैं कहूँ कॉमन मैन की लैंग्वेज में।
देखिए मैं तो ये कहूँगी कि अभी भी अगर इलेक्शन कमीशन चाहे, उन्हें कौन रोक सकता है? इतनी पावर्स हैं उनके पास, संविधान ने दी हैं उनको इतनी पावर्स चुनाव के समय पे, वो जाकर अभी भी अगर कहें आरओ को कि आपके पास जितने फॉर्म 17 सी पार्ट वन है, आप उनको वेबसाइट पे अपलोड कर दीजिए, कोई कॉस्ट नहीं आएगी, वो कर सकते हैं, दो घंटे का काम है।
अगर
लेकिन अगर वो नहीं करते तो ये तो क्लियर होता जा रहा है कि चुनाव आयोग जो है वो लोगों को सूचना नहीं दे रहे जो लोगों का अधिकार है। तो फिर लोग भी सवाल पूछेंगे, लोग भी लगे रहेंगे। हमारे देश में तो लोगों ने ये दिखा दिया है कि वो आसानी से हार नहीं मानते हैं। जब उन्हें सूचना चाहिए होती है, चाहे उन उनको प्रताड़ित किया जाए, चाहे उन पे अटैक हो, चाहे कुछ भी हो, वो मांगते रहते हैं सूचना। तो मुझे नहीं लगता है कि कोई कमी होगी ऐसे लोगों की जो सूचना मांगेंगे अधिकार को इस्तेमाल करके, सूचना के अधिकार को, सेक्शन 93 को इस्तेमाल करके, और ऐसे लोगों की भी कमी नहीं होगी जो खूब सतर्क रहेंगे और वो सारी पॉलिटिकल पार्टीज को भी चेताएँगे कि आप तो अपने पोलिंग एजेंट्स के थ्रू फॉर्म को लगाइए, दिखाइए तो सही। तो ये जो है ना, ये एक तरह से मेरा मानना है कि एक तरह से लोगों के अंदर से ही एक कैंपेन इसके ऊपर जरूर उठेगा और इससे इलेक्शन कमीशन भी जो है वो बच नहीं सकते हैं, क्योंकि इलेक्शन कमीशन तो हमारे लोकतंत्र का ही ढांचे का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट है। हम ये ये एडवर्सेरियल बातें नहीं है।
बिल्कुल।
और नीलू, यही मैं कहना चाहती हूँ कि देखिए, बहुत बार जो कोर्ट्स में मुद्दे चलते हैं वो तो वन वर्सेस द अदर होता है। इस तरीके के जो केसेस ले जाए जाते हैं ये एडवर्सेरियल केसेस नहीं हैं। हम किसी को ये नहीं कह रहे हैं कि हमारी जीत आपकी हार, यहाँ पर तो अगर पारदर्शिता हो तो सबकी जीत है। तो इसलिए ये शायद हमें और मेहनत करने की जरूरत है अभी लोगों को, ये इलेक्शन कमीशन को और उनके चीफ को समझाने के लिए कि अगर आप ये समझ जाएँ तो आपकी भी जीत होगी, केवल लोगों की जीत नहीं है। लोकतंत्र में सूचना दीजिए, पारदर्शी तरीके से काम कीजिए, सब समझेंगे। और जो आज क्रेडिबिलिटी का क्राइसिस हो रहा है ना इलेक्शन कमीशन का, उसे भी अगर वो एड्रेस करना चाहते हैं, उसका एक ही तरीका है और अच्छा रहेगा कि अगर हमारे देश के चीफ और इलेक्शन कमिश्नर समझ जाएँगे बात कि देखिए जो इतने सवाल उठ रहे हैं, आप ये देख लीजिए नीलू कि एक सवाल के घेरे में रहा है इलेक्शन कमिश्नर्स का अपॉइंटमेंट भी, क्योंकि जब Supreme Court ने कह दिया कि इलेक्शन कमिश्नर्स की अपॉइंटमेंट जो है वो सरकारी तंत्र नहीं करेगा, वो ऐसी कमेटी करेगी जो कि किसी भी तरह से निष्पक्ष, पूरी तरह से निष्पक्ष हो, तो उसमें भी सरकार जो है कानून लेकर आई जिसमें कि रूलिंग पार्टी के ही मेन लोगों ने टू इज टू वन की रेशियो से सिलेक्ट करा है इलेक्शन कमिश्नर्स को। ये एक मौका था कि हमारे इलेक्शन कमिश्नर्स कहते कि आप, हम कैसे भी सिलेक्ट हुए हों, आप फिक्र मत कीजिए, हम जनता के लिए काम कर रहे हैं, आप हम में विश्वास रखिए। मैं तो कहती हूँ उन्होंने आज एक मौका गवाया है। लोग तो अपना संघर्ष कर लेंगे, लोग सूचना निकलवा लेंगे, लेकिन Rajiv Kumar जी को याद रखना चाहिए कि आज उन्होंने एक मौका गवाया है, लोगों का विश्वास जीतने का मौका। और अभी भी मैं तो कहती हूँ समय है, इलेक्शन कमीशन समझ जाए और ये बिल्कुल विन विन सिचुएशन है। इलेक्शन कमीशन भी सूचना दे दे, लोग तो अपना संघर्ष जारी रखेंगे। हमें तो आदत है, हम जानते हैं कि लोकतंत्र में कोई आसानी से हमारे अधिकार नहीं मिलते हैं, हमें खूब लंबी संघर्ष करना पड़ता है, वो हम लगे रहेंगे संघर्ष पथ पे। लेकिन इलेक्शन कमीशन समझ जाएं कि अगर उन्हें अपनी क्रेडिबिलिटी की चिंता है, अगर वो चाहते हैं कि लोग उनमें विश्वास रखें, इलेक्शंस में विश्वास रखें, तो उन्हें इस तरीके का रवैया जो है वो नहीं अपनाना चाहिए।
बिल्कुल आपने सही कहा और आज Rajiv Kumar के पास एक मौका था, लेकिन अभी भी जिस तरीके का अड़ियल रवैया जो चुनाव आयोग का है, मुझे नहीं लग रहा है, और हो सकता है कि बाद में उनको फ्यूचर में कुछ सेंस आ जाए, sense prevails and he acts in tandem, लेकिन अभी फिलहाल जो अड़ियल रवैया है उससे तो यही लगता है अंजलि, जो आपने बात कही कि अब ये जनता की अदालत में ये जब मामला जाएगा तो जनता ही घेरेगी Rajiv Kumar को, हर तरीके से सूचना के अधिकार मांगेगी, जन आंदोलन खड़ा होगा, सजगता बढ़ेगी, तो एक बड़ा पीपल्स मूवमेंट खड़ा होगा, तो उस मूवमेंट के आगे Rajiv Kumar को झुकना ही पड़ेगा। और ये आपने बिल्कुल सही कहा कि जनता की अदालत में Rajiv Kumar अपने आप को नहीं बचा पाएंगे किसी भी सूरत में। अब देखना होगा कि वेकेशन के बाद जब ये बेंच मिलती है तो उस जब दूसरी बेंच के सामने ये मैटर आता है, पहली बात तो कब आता है ये भी एक बहुत बड़ी बात है, क्योंकि चुनाव हो चुके होंगे, अब ये मैटर कब आएगा ये भी नहीं पता है, तो एक लंबी लड़ाई जरूर है, लेकिन हाँ जनता की अदालत में जो जन जन आंदोलन है वो तो जारी रहेगा, सवाल लोगों को लगातार पूछा जाएगा और आप और हमारे जैसे लोग लगातार सवाल तो जरूर पूछेंगे और आप सवाल के जवाब भी देंगी। Thank you so much Anjali for joining on News Launcher. Thank you so much.
शुक्रिया।
Thank you.